हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी कि एडेनियम की कटिंग को कैसे ग्रो करते हैं। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। अगर वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब्स और लाइक भी कर देना और बेल आइकन दबा के ज़रूर जाइएगा, जिससे कि जो भी वीडियो मैं डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों, ये देखिए मेरा कटिंग से लगाया हुआ प्लांट है, जिसका कोडेक्स भी बहुत अच्छे से रेडी हुआ है। तो बहुत लोग कहते हैं कि मेरी कटिंग नहीं ग्रो होती है, तो आज मैं आपसे शेयर करूंगी कि कटिंग को किस तरह से लगाना चाहिए और कैसी सॉइल देना चाहिए। यहाँ पे मेरी एक कटिंग है जिसको मैं आपको, इसकी रूट्स बनने लगी हैं, इसको मैं अभी दिखाती हूँ उखाड़ के। मैंने नेक्स्ट ईयर इसकी कटिंग ये लगाई थी दोस्तों, और आप इसको देखेंगे कि ये कटिंग कितने अच्छे से सक्सेस हुई है। तो दोस्तों, एडेनियम को बहुत महंगा प्लांट होने की वजह से इसको आप ज़्यादा नहीं ले सकते हैं, तो आप इसकी कटिंग से बहुत आसानी से इसको लगा सकते हैं। कम खर्चे में, कम पैसे में आप कटिंग से ढेर सारे प्लांट रेडी कर सकते हैं। दोस्तों, आज मैं आपके इसकी सॉइल मिक्स कैसे बनानी है और कैसी कैसी कटिंग इसको लेनी है, तो ये सब शेयर करूंगी। यहाँ पे मैंने बहुत सारी कटिंग्स अपनी ग्रो की है और ये कटिंग मैंने कैसे लगाई है ये आपसे शेयर करती हूँ। दोस्तों, यहाँ पे देख रहे हैं मैंने अपने सारे प्लांट है ना वो प्रून कर दिए, क्योंकि ये सही समय होता है कि आप इसकी प्रून कैसे करें। अगर आप ये वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझसे बताइएगा, मैं इसका वीडियो भी शेयर करूंगी कि मैंने कैसे प्रून किया था। तो यहाँ पे मेरी कटिंग्स हैं और ये कटिंग मैंने दो दिन ऐसे ही छोड़ दी है, क्योंकि दोस्तों एडेनियम में इसमें वाइट वाइट शेप निकलता है और इसमें लिक्विड निकलता है। अगर आप तुरंत कटिंग लगा के, कटिंग काट के तुरंत मिट्टी में लगा देंगे तो ये प्लांट में फंगस आ जाएगी और आपकी कटिंग गल जाएगी। तो आपको अपनी कटिंग को काट के रख देना है और दो दिन बाद आपको इसकी कटिंग को मिट्टी में लगाना है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि किस तरह से इस कटिंग को लगाएंगे और कौन सी मिट्टी लेंगे। तो दोस्तों, मिट्टी में मैंने बीस परसेंट सॉइल ली है और दोस्तों मैंने इस एट्टी परसेंट रिवर सैंड ली है। आप चाहो तो सेवेंटी परसेंट रिवर सैंड और बीस परसेंट मिट्टी और दस परसेंट खाद ले सकते हैं। खाद में आप वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद ले सकते हैं, पर आपको ध्यान रखना है कि सेवेंटी परसेंट से भी ज़्यादा आपको रेत लेनी है। रेत मतलब जो कंस्ट्रक्शन में काम आती है वो बालू लेनी है, क्योंकि इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रुकना रुकना चाहिए और ना ही खड़ा होना चाहिए पानी। इसलिए इसको मॉइस्चर आपको नहीं ठहराना है, ना ही इसमें कोई कोकोपीट मिलानी है और ना ही आपको इसमें राइसस मिलाना है। कटिंग को आप इस तरह से मिट्टी दें और आप फंजीसाइड डाल सकते हैं। अगर फंजीसाइड नहीं है तो आप हल्दी का इस्तेमाल कर सकते हैं।
एंटी फंगल होती है दोस्तों, कर बहुत आसानी से ये लग जाएगी। तो इस तरह मैंने सॉइल बना ली है और आपको हमेशा आपको ध्यान रखना है कि इसकी कटिंग लगाने के लिए आपको ज़्यादा गहरा पॉट नहीं लेना है और ना ही कटिंग को आपको बहुत नीचे तक दबाना है। तो आपको इस तरह से उथला पॉट लेंगे और थोड़ी मिट्टी आप इस तरह से आप पूरी मिट्टी अपने पॉट में भर लें। तो इस तरह से मैंने देखेंगे आपके मैंने दोनों ही पॉट अच्छे से मिट्टी से दोस्तों भर लिए हैं इस तरह। जब आपके पॉट भर जाएं तो इसको आपको गीला कर देना है। एक बार अच्छे से गीला करें, दोबारा पानी बिल्कुल भी ना डालें दोस्तों। इसको एक बार अच्छे से गीला करें जिससे कि हमारी जो कटिंग है वो आसानी से लग जाए। तो इस तरह आप ये देखेंगे ये बिल्कुल पार्ट नीचे का बिल्कुल सूख गया है और सूखने के बाद मैंने एंटी फंगल पाउडर लिया है। आप चाहो तो इसमें हल्दी का इस्तेमाल कर सकते हो या फिर एलोवेरा जेल को लगा सकते हो और इस तरह से आपको कटिंग को लगा लगा देना है। दोस्तों दो नोड एरिया कटिंग के नीचे दबे होने चाहिए। और दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि आप अपनी कटिंग पे ज़्यादा पानी बिल्कुल ना दें। एक एक करके आप सारी कटिंग लगाएंगे और इसको ऐसी जगह रखें जहाँ पे इन्हें मॉर्निंग की सनलाइट मिले। दिन भर की धूप में इसको बिल्कुल ना रखें। और दोस्तों एक बार पानी दें, फिर इसके बाद इसको एक हफ्ते तक पानी नहीं देना है। इस कटिंग को मैंने पाँच छः कटिंग को एक साथ इसको बांध लिया है और मैं पाँच छः कटिंग एक साथ ही लगा दूँगी, जिससे कि मेरा एक नया शेप ले को इसमें एक एक नया लुक देना चाहती हूँ। अगर ये लुक अच्छा सा बना तो मैं आपसे शेयर ज़रूर करूँगी। तो मैं पाँच छः कटिंग एक साथ इसको बांध लिए हूँ और इस तरह से मैं लगा दूँगी और ये दोस्तों लग जाएंगी। मुझे विश्वास है कि ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ग्रो हो जाएंगी। तो इसका ट्रिंक बहुत अच्छा आएगा, एक अलग लुक देगा। तो एक बार पानी डालने के बाद दोस्तों दोबारा पानी ना डालें। दोबारा पानी जब भी डालें जब आप इसको कम से कम एक वीक के बाद आपको दोबारा पानी डालना है। और इस तरह से आप इसको अपनी एडेनियम की कटिंग को लगाएंगे तो बहुत आसानी से ये ग्रो हो जाएंगी। बस आपको ध्यान रखना है कि इसमें ओवर वाटरिंग दोस्तों बिल्कुल भी नहीं करनी है और आपको इसकी कटिंग को बार-बार नहीं छेड़ना है। कम से कम पाँच छः महीने इसकी कटिंग को मत उखाड़ें। जो गली कटिंग लगे उसको हटा दें और जो अच्छे से चल रही है उस कटिंग को बिल्कुल ना छेड़ें। इस तरह से आप एडेनियम की कटिंग लगाएंगे तो आपकी कटिंग बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सक्सेस होगी। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों।